Hello viewers, welcome to this channel. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं autotransformer के बारे में। हम लोग टू वाइंडिंग transformer देखे हैं, उसका क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है, कैसे काम करता है। आज उसी तरह उसी प्रिंसिपल में काम करने वाला एक और transformer है जो कि autotransformer है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। उसका थ्योरी जानेंगे, वो कैसे काम करते हैं वो जानेंगे, एडवांटेज डिसएडवांटेज एप्लीकेशन सभी के बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। So without wasting any time let's get started.
तो बच्चों, पढ़ाई में डाउट आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रही है, घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है Doubtnut App. जिस भी सवाल का आपको डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका मिल जाएगा Video solution, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपनी अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, और चाहे आपका सवाल 6 से क्लास 12 की हो, IIT-JEE या NEET का हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट का हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या साइंस का हो, आपका सभी सवाल का जवाब आपको मिलेगा सिर्फ Doubtnut App पर। और साथ ही Doubtnut App पर चल रही है 9 से 12 तक IIT-JEE या NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक 1। तो आज ही डाउनलोड करो Doubtnut App और अपना सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक लेके आओ।
तो autotransformer क्या है? ओके, autotransformer एक सिंगल वाइंडिंग transformer है। जैसे कि हम लोग जानते हैं टू वाइंडिंग transformer क्या है, एक प्राइमरी वाइंडिंग रहता है, एक, अ, सेकेंडरी वाइंडिंग रहता है। मतलब कुछ इस तरह से अगर हम लोग ड्रॉ करेंगे टू वाइंडिंग transformer जो हम लोग पढ़े हैं, इसमें देखो ये प्राइमरी वाइंडिंग है, ये सेकेंडरी वाइंडिंग है, मतलब इसमें दो वाइंडिंग है, दोनों वाइंडिंग, वाइंडिंग क्या है, इलेक्ट्रिकली आइसोलेटेड है पर मैग्नेटिकली कपल्ड है। पर यहाँ पे autotransformer में क्या होता है कि autotransformer में एक ही वाइंडिंग है, उस वाइंडिंग से हम लोग प्राइमरी, अ, वाइंडिंग बनाते हैं, उसी वाइंडिंग से हम लोग एक साइड में सेकेंडरी वाइंडिंग बनाते हैं। कैसे? मान लो कि कुछ इस तरह वाइंडिंग है, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे, आ, ये वाइंडिंग ऐसे कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, मान लो यहाँ पे हम लोग V1 दे रहे हैं, ठीक है, सप्लाई जो है वो, और यहाँ से हम लोग एक, आ, लोड कनेक्ट कर रहे हैं L, तो this one is your V2। तो देखो ये जो वाइंडिंग है, ये यही वाइंडिंग हम लोग एक साइड में उसे प्राइमरी, अ, साइड बना रहे हैं, एक साइड में हम सप्लाई दे रहे हैं, उसी वाइंडिंग का एक पोर्शन से हम लोग आउटपुट ले रहे हैं, ठीक है। तो इस टाइप का जो transformer है उसी transformer को कहा जाता है कि autotransformer. That means क्या है, इस autotransformer में primary winding and secondary winding they are both magnetically coupled as well as electrically coupled. That means electrical connection है इसमें, ओके। तो इसमें मैग्नेटिकली कपल्ड भी है दोनों वाइंडिंग और इलेक्ट्रिकली कपल्ड भी है दोनों वाइंडिंग, ओके। That means यहाँ पे जो पावर ट्रांसफर होता है वो कंडक्टिवली होता है, और इंडक्टिवली भी होता है। कंडक्टिवली मतलब जो जैसे वायर से पावर ट्रांसफ़र होता है, जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जिस सर्किट में रहता है उसमें से जो पावर ट्रांसफ़र होता है उसे कहा जाता है कि कंडक्टिवली। और इंडक्टिवली मतलब जो transformer एक्शन से जो फ्लक्स कटिंग होने की वजह से जो पावर ट्रांसफ़र होता है उसे कहा जाता है कि कंडक्टिवली। ओके, सो यहाँ पे इंडक्टिवली एंड कंडक्टिवली जो पावर ट्रांसफ़र है वो पावर ट्रांसफ़र यहाँ पे होता है। कंडक्टिवली क्या होता है, ये सॉरी इंडक्टिवली क्या होता है, ये transformer एक्शन से, और कंडक्टिवली क्या होता है, जो इलेक्ट्रिकल वायर के थ्रू जो पावर ट्रांसफर होता है वो होता है। Okay, so that means auto transformer में एफिशिएंसी जो है वो ज़्यादा है टू वाइंडिंग transformer से। सेम रेटिंग का अगर टू वाइंडिंग transformer और autotransformer हम लोग लेंगे तो उसी autotransformer का जो एफिशिएंसी वो वो ज़्यादा है, ठीक है। और भी बहुत सारे कुछ एडवांटेज है वो हम लोग धीरे धीरे देखेंगे। So this is all about the autotransformer. Okay, तो इस टाइप का transformer जो है, देखो यहाँ पे हम लोग V1 दे रहे हैं और V2 ले रहे हैं, दैट मीन्स यहाँ पे स्टेप डाउन हो रहा है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे हम लोग स्टेप डाउन autotransformer बोलेंगे। अब इसी autotransformer को मान लो कि ये वाइंडिंग है, ठीक है, ये वाइंडिंग है, यहाँ से हम लोग आउटपुट ले रहे हैं, यहाँ पे हम लोग लोड कनेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पे जो है वो हम लोग यहाँ पे इनपुट सप्लाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इनपुट सप्लाई छोटा है, आउटपुट सप्लाई बड़ा है, so this is obviously the step up. Okay, so this one is your step down of autotransformer and this one is your step, sorry, step uh, down and step up autotransformer. यहाँ पे ऑब्वियसली दिख रहा है कि जो प्राइमरी वोल्टेज है सेकेंडरी वोल्टेज से ज़्यादा है, so that that's why, sorry secondary voltage से ज़्यादा है, दैट मींस सेकेंडरी में क्या है, कम वोल्टेज हम लोगों को मिल रहा है, so that's why it is step down. यहाँ पे सेकेंडरी में हम लोग को ज़्यादा वोल्टेज मिल रहा है, इसलिए हम लोग यहाँ पे स्टेप अप transformer बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक बेसिक्स रहा autotransformer का। अब हम लोग देखेंगे कि इस autotransformer का जो वर्किंग प्रिंसिपल है, दैट मीन्स कैसे वो वर्क करता है, कैसे उसका इक्वेशंस बनता है, तो उसी इक्वेशंस को बना के हम लोग देखेंगे वो ये जो टू टू वाइंडिंग transformer है उसी इक्वेशंस को मतलब सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। जैसे कि V one by V two equals to N one by N two equals to I two by I one equals to one by K, जो हम लोग ये जो टू वाइंडिंग transformer के टाइम पे जो हम लोग इक्वेशंस देखे थे उसी इक्वेशंस को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे कैलकुलेशन करके देखेंगे कि वो autotransformer के लिए वो इक्वेशन कैसे आता है। So theory of autotransformer, ठीक है। तो autotransformer का एक <coughs> सॉरी डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। एक स्टेप डाउन autotransformer हम लोग कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है।
ये है load, this one is V one, okay, and this one is I one, यहाँ से आई टू फ्लो हो रहा है, ओके। सो अच्छा, ये जो, अ, इतना सा जो, अ, वाइंडिंग है, this one is N one, okay, और ये जो पूरा वाइंडिंग है this one is N two, okay. So ऊपर का वाइंडिंग क्या होगा, N one minus N two, sorry N one minus N two, okay. और ये जो वोल्टेज है this is, uh, V two, so यहाँ पे क्या होगा, uh, V one minus V two, okay. तो यहाँ से I one आ रहा है और यहाँ से आई टू जा रहा है, ठीक है। तो ये वाइंडिंग में कितना करंट फ्लो होगा, अब ये वाइंडिंग में obviously, um, I one minus I two current flow होगा। पर यहाँ पे एक चीज़ देखो, हम लोग transformer के, अ, जो प्रिंसिपल है उसमें क्या जानते हैं कि जिस साइड का वोल्टेज कम होता है उस साइड का करंट ज़्यादा होता है, ठीक है। इसलिए हम लोग उसे, अ, इस डायरेक्शन में लिखेंगे और I two minus I one ऐसे करके लिखेंगे, ठीक है। ये we one ऊपर लिख देते हैं, मतलब ऐसे करके, sorry V two. So I two minus I one ऊपर की डायरेक्शन में ऐसे लिखेंगे, मतलब क्या है, I two minus I one और I one मिलके आई टू बन रहा है, तो obviously I two is greater than I one, ये हुआ ना, दोनों मिलके आई टू बन रहा है, तो आई, आई टू का वैल्यू क्या है, ज़्यादा है, तो इसलिए हम लोग ऊपर की डायरेक्शन में लिखे हैं और I two minus I one लिखे, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, कितना करंट फ्लो हो रहा है, अ, इधर से जो जा रहा है वो आई टू है, ठीक है, और यहाँ से जो जा रहा है वो फिर से I one, क्योंकि, अ, यहाँ पे, अ, I two minus I one इधर चला गया, ठीक है। So I one I two minus of I two minus I one, तो यहाँ से क्या जा रहा है फिर से I one, तो ये जो, अ, सर्किट का जो, अ, कॉन्सेप्ट है वो पूरा हो गया, ठीक है। तो, आ, वी, वी वन वोल्टेज है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ इस वाइंडिंग में कितना वोल्टेज है V one minus V two, इस वाइंडिंग में कितना वोल्टेज है वी टू, सेकेंड लोड से कितना करंट <coughs> फ्लो हो रहा है आई टू, और इ-, इस साइड में कितना करंट फ्लो हो रहा है I one, और इस साइड में कितना करंट फ्लो हो रहा है I two minus I one, ठीक है। और यहाँ से फिर से भी, आ, जो I one current है वो जा रहा है। सो ये पूरा, अ, सर्किट का एक, अ, कहाँ पे कितना करंट फ्लो है, कितना वोल्टेज है, कितना ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो है, वो हम लोग यहाँ पे देख लिए हैं, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि देखो यहाँ का जो वोल्टेज हम लोग क्या जानते हैं कि, अ, V two by V one equals to N two by N one, right. So यहाँ पे कि, अ, कि कितना वोल्टेज है we to, और यहाँ पे कितना वोल्टेज है V one minus V two. So हम लोग क्या लिख सकते हैं, V two by V one minus V two equals to, यहाँ पे कितना, अ, टर्न्स रेशियो है एन टू, और यहाँ पे क्या है N one minus N two, okay. So N two by N one minus N two, ठीक है। तो ये हम लोग अगर कैलकुलेशन करेंगे तो कितना होगा N one V two minus V two N two equals to, cross multiplication कर रहे हैं, N two V one minus N two V two, okay. तो यहाँ पे क्या होगा, देखो वी टू एन टू और वी टू एन टू ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होगा, V two N one equals to V one N two, okay, that means N one by N two, N one by N two equals to V one by V two, okay, that means transformation ratio K. तो यहाँ ये जो है ये टू वाइंडिंग transformer में भी यही हो रहा था कि सॉरी ये वन बाई के होगा क्योंकि N one by N two है, ओके। सो हम लोग क्या जानते हैं के का वैल्यू क्या है, के का वैल्यू है V two by V one equals to N two by N one equals to I one by I two, that is the actual value of K. तो यहाँ पे क्या है, N one by N two V one by V two है, सो ये क्या होगा वन बाई के, राइट। और हम लोग क्या लिख सकते हैं, करंट की, अगर करंट की फॉर्म में हम लोग लिखेंगे तो क्या होगा, देखो यहाँ पे V two into I two minus I one equals to V one minus V two into I one, okay, V one minus V two into I one, okay. So ये क्या है, V two I two minus V two I one equals to I one V one minus V two I one, okay. So यहाँ पे क्या है, V two I two, V two I one, देखो वी टू आई वन और V two I one cancel out हो जाएगा, राइट। सो यहाँ पे क्या होगा, V two by V one equals to I one by I two. Next क्या होगा कि ये के होगा, ठीक है, ये क्या क्या होगा के। सो अगर ये दोनों इक्वेशंस को हम लोग एक साथ लिखेंगे तो क्या बन जाएगा, इसे इसे हम लोग उल्टा करके लिख रहे हैं, ठीक है। So that is V two by V one equals to N two by N one equals to I one by I two equals to K, okay. So this is actually ये जो ऑटो transformer का जो इक्वेशन है वो उस टू वाइंडिंग transformer से मिल रहा है। दैट मीन्स यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग, V one I one equals to V two I two, ठीक है। That means input apparent power equals to output apparent power, okay, input apparent power equals to output apparent power, okay. So ये भी यहाँ पे टू वाइंडिंग transformer भी हुआ था। तो अब हम लोग देखेंगे कि हम लोग क्या कहते हैं कि टोटल पावर जो है ना, total power, total power that is power inductively plus power conductively. That means inductively जो पावर ट्रांसफर हो रहा है वो और कंडक्टिवली जो पावर ट्रांसफर हो रहा है वो, ठीक है, इन दोनों का समेशन क्या है, टोटल पावर। तो हम लोग एक एक करके निकालेंगे कि इंडक्टिव पावर कितना जा रहा है और कंडक्टिव पावर कितना जा रहा है। सो हम लोग देखेंगे कि पावर ट्रांसफर इंडक्टिवली कितना हो रहा है और कंडक्टिवली कितना है, ओके। सो पहले हम लोग देखेंगे इंडक्टिवली, इंडक्टिवली कितना पावर ट्रांसफर हो रहा है। अब इंडक्टिवली मतलब जो वाइंडिंग दोनों साइड में कॉमन है उसकी वजह से जो पावर ट्रांसफर हो रहा है that is inductively, that means उस उस वाइंडिंग का करंट और वोल्टेज का मल्टीप्लिकेशन। तो ये वाइंडिंग देखो दोनों साइड में कॉमन है, ओके, दैट मीन्स यहाँ का करंट कितना है I two minus I one और वोल्टेज कितना है V two, okay. So V two into I two minus I one, okay, so we can write V two into I two, I two minus I two minus, यहाँ पे क्या है I one by I two equals to K, so I one is K I two, right. तो हम लोग अगर इसे कॉमन लेंगे वन माइनस के, हम लोग हम जानते हैं कि V two I two equals to V one I one equal into one minus K, that means input into one minus K, okay. अब कंडक्टिवली क्या होगा, टोटल पावर जो है that means input minus input into one minus K, okay. So यहाँ पे क्या होगा, input into K, that means input minus input into one that is input, so input minus input plus input into K, so input into K, okay. So ये हो गया इंडक्टिवली, पावर इंडक्टिवली, और ये हो गया पावर कंडक्टिवली। सो ये जो दो फार्मूला है ये हम लोग को अच्छी तरह से याद रखना पड़ेगा, क्योंकि इस फार्मूला की मदद से हम लोग छोटा छोटा प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मान लो कि किसी transformer का पावर है हंड्रेड वाट, ठीक है, तो वो कितना उसका ट्रांस रेशियो दिया गया है, ठीक है, ट्रांस रेशियो है कुछ एक, एक नंबर दिया गया है। सो हम लोग को निकालना है कि पावर इंडक्टिवली कितना फ्लो हो रहा है, पावर कंडक्टिवली कितना फ्लो हो रहा है, ठीक है। So input power into one minus K that is inductively, और input power into K that is conductively, ठीक है। सो इस तरह से जो ऑटो transformer का जो पावर है वो यहाँ पे सप्लाई होता है। अब हम लोग देखेंगे कि copper saving in auto transformer. Copper saving मतलब ये जो वाइंडिंग है ये सभी कॉपर वाइंडिंग है, right. So two winding transformer के रिस्पेक्ट में ऑटो transformer में कितना कॉपर लगता है ये हम लोग देखेंगे, और हम लोग देखेंगे कि टू वाइंडिंग transformer में transformer से ऑटो ऑटो transformer में कॉपर का सेविंग्स कितना होता है, ठीक है। तो saving of copper in auto transformer, तो ये कॉपर जो है ये किस किस के ऊपर डिपेंड करता है। पहले ये देखो, ये जो कॉपर है मतलब ये वाइंडिंग है, तो वाइंडिंग में कितना कॉपर हम लोग यूज़ करेंगे वो पहले तो डिपेंड करता है नंबर ऑफ टर्न्स के टर्न्स के ऊपर, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स अगर ज़्यादा बढ़ जाए तो उसमें ज़्यादा हम लोगों को कॉपर देना पड़ेगा, ज़्यादा हम लोगों को वाइंडिंग रखना पड़ेगा, ठीक है। और एक चीज़ कि करंट फ्लो के ऊपर, ठीक है, दैट मीन्स अगर करंट फ्लो ज़्यादा हुआ मतलब अमाउंट ऑफ करंट ज़्यादा है तो उसमें क्या है मोटा जो है वायर लगेगा तो उसमें कॉपर ज़्यादा लगेगा, और अगर करंट का वैल्यू कम है तो उससे क्या होगा, उसमें पतला जो है वायर लगेगा, दैट मीन्स कॉपर का वैल्यू कम होगा। So copper, weight of copper is dependent on the number of turns as well as the current value. Okay, so uh, two winding transformer में, for two winding transformer, two winding transformer क्या है, ये प्रोपोर्शनल कितना है, weight of copper proportional to N one I one plus N two I two, that means primary side में, और ये <coughs> वेट ऑफ कॉपर, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, ऑटो ट्रांसफार्मर में, auto transformer weight of copper proportional to, यहाँ पे देखो दो चीज़ है, ठीक है, वन टू और टू थ्री, ठीक है। सो दैट मीन्स यहाँ पे हम लोग दो इसे डिवाइड कर सकते हैं, एक ये और दूसरा ये, ये है वन टू और ये क्या है टू थ्री। ओके, तो वन टू में कितना क्या है देखो, करंट कितना जा रहा है आई वन और नंबर ऑफ टर्न्स क्या है N one minus N two, so N one minus N two into I one, और ये टू थ्री जो है इसमें करंट कितना जा रहा है I two minus I one और नंबर ऑफ टर्न्स क्या है N two. Okay, so I two minus I one into N two. Okay, so अगर टोटल हम लोग कर लेंगे तो क्या होगा, proportional to this plus this, ठीक है। अब हम लोग रेशियो करेंगे, दैट मीन्स पहले weight of copper, weight of copper for auto transformer, auto हम लोग शॉर्ट में लिख रहे हैं, और weight of copper for two winding transformer. Okay, so यहाँ पे क्या होगा देखो, N one minus N two into I one plus I two minus I one into N two divided by N one I one plus N two I two. Okay, so हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे देखो, हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे N one I one minus N two I one plus N two I two minus N two I one, ठीक है, okay, divided by N one I one plus N two I two. यहाँ पे देखो क्या है, एन टू आई वन और एन टू आई वन दो है, ठीक है। So N one I one plus N two I two, ये एन है, ठीक है, minus two N two I one divided by N one I one plus N two I two, जो नीचे है वही होगा, ठीक है। तो अगर हम लोग ये जो नीचे है इससे इसको डिवाइड करेंगे, मतलब दो पार्ट में हम लोग यहाँ पे डिवाइड किए this minus this, okay. So हम लोग यहाँ पे, अ, दो प्लस में दिस प्लस दिस हम लोग डिवाइड कर लिए हैं, ये और ये। तो इससे हम लोग एक बार इसको डिवाइड करेंगे और इससे एक बार हम लोग इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। सो अगर इससे हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, one minus two N two I one divided by N one I one plus N two I two, ठीक है। तो इसका हम लोग क्या लिख सकते हैं, one minus two N two I one divided by N one I one plus N two I two, ठीक है। सो एन टू आई टू को हम लोग एन वन आई वन लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि हम लोग ये जानते हैं कि N one I one equals to N two I two for transformer के लिए, क्योंकि N one by N two equals to I two by I one equals to one by K, ठीक है। तो ये जो फार्मूला है N one I one equals to N two I two. So हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, two N one I one, okay. So ये क्या बन जाएगा, one minus two two cancel out हो जाएगा, N two by N one, okay. So one minus K. So weight of copper for auto transformer equals to, uh, weight of copper for two winding transformer into 1 minus k, ठीक है। सो दैट मीन्स, uh, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं weight of copper auto equals to weight of copper two winding transformer into 1 minus k, clear. So अगर टू वाइंडिंग, तो मान लो कि यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो है पॉइंट वन, ठीक है। सो पॉइंट वन ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो है, that means one minus point one that is point nine, okay. So weight of copper for auto transformer equals to weight of copper for two winding transformer into point nine, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कॉपर सेविंग्स हो रहा है, दैट मीन्स, uh, जो, uh, ये जो है ऑटो ट्रांसफार्मर में जो है पॉइंट नाइन मतलब, ninety percent, okay. So ninety percent copper saving हो रहा है। तो अब हम लोग देखेंगे कि इस ऑटो ट्रांस, तो ये जो थ्योरी पोर्शन है समझ में आ गया कि ऑटो ट्रांसफार्मर क्या है, उसको हम लोग कैसे, उसका थ्योरी क्या है, स्टेप अप स्टेप डाउन किसे कहते हैं, उसका कॉपर सेविंग कैसे होता है, ये जो फॉर्मूला है वो हम लोग, ये फॉर्मूला जो है हम लोग याद रखना पड़ेगा। अब हम लोग देखेंगे कि उसका एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या है और उसका एप्लीकेशन क्या है, कहाँ कहाँ हम लोग उसे यूज़ कर सकते हैं और कहाँ कहाँ हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं, किसकी वजह से ऑटो ट्रांसफार्मर हम लोग ये जो है पूरा तो मतलब बहुत सारा एडवांटेज हम लोग को लग रहा है, पर autotransformer हम लोग हर एक जगह में यूज़ नहीं करते, क्यों नहीं करते, उसका एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, ये हम लोग डिस्कस करने वाले। तो यहाँ पे हम लोग कुछ एडवांटेज, डिसएडवांटेज और उसका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे लिख लिए हैं। देखो एडवांटेज क्या क्या है, लेस कॉपर, क्योंकि टू वाइंडिंग का सेम रेटिंग का टू वाइंडिंग transformer से ये इसमें कॉपर कम लगता है, ठीक है। हाई एफिशिएंसी, एफिशिएंसी ज़्यादा है क्योंकि autotransformer में कॉन्डक्टिवली और इंडक्टिवली दोनों तरीके से पावर ट्रांसफर होता है और टू वाइंडिंग transformer में सिर्फ इंडक्टिवली पावर ट्रांसफर होता है, ठीक है। Better voltage regulation, voltage regulation ज़्यादा है, स्मॉलर साइज, कॉम्पैक्ट साइज है क्योंकि दो वाइंडिंग का इसमें मतलब मामला नहीं है, ठीक है। तो दोनों वाइंडिंग नहीं होने से एक ही वाइंडिंग है, इसलिए साइज जो है कॉम्पैक्ट है। स्मॉलर एक्साइटेशन करंट, जो एक्साइटिंग करंट जो है वो कम लगता है, ठीक है। तो ये कुछ Advantages हैं, पर कुछ डिसएडवांटेजेस भी है autotransformer में, जिसकी वजह से हम लोग autotransformer को हर एक जगह में यूज़ नहीं कर सकते हैं। जैसे कि output is no longer DC isolated from input, that means क्या है, autotransformer, autotransformer क्या है, ऐसे <clears throat> मतलब इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड है, तो ओके, सो इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड होने से क्या होगा, इसमें जो अगर जो इनपुट में जो डीसी पार्ट है, हम लोग एसी इनपुट डालते हैं पर उसमें कुछ डीसी पार्ट रह जाता है, उस डीसी पार्ट को ये autotransformer जो है वो फिल्टर नहीं कर पाता है। पर जो टू वाइंडिंग transformer में है वो क्या होता है कि डीसी को आइसोलेट कर देता है इनपुट और आउटपुट के दोनों साइड में, ठीक है। सो ये एक डिसएडवांटेजेस है। Not safe for stepping down a high voltage to a low voltage, ठीक है, क्योंकि मान लो कि यहाँ पे 11,000 वोल्ट है और यहाँ पे हम लोग 220 वोल्ट कर रहे हैं। मान लो किसी भी कारण ये जो इसमें जो ये जो पोर्शन है ना, इसमें ओपन सर्किट हो गया तो पूरा वोल्टेज जो है वो सप्लाई में आ जाएगा, मतलब लोड में आ जाएगा। तो अगर किसी भी आ, मतलब ह्यूमन बींग्स हो, किसी भी कोई भी यहाँ पे कंटेक्ट में आया तो एक हाई वोल्टेज का मतलब शॉक उसको मिलेगा, ठीक है। तो इसकी वजह से हम लोग हाई वोल्टेज को अगर स्टेपिंग स्टेप डाउन करना है तो उस उस टाइम पे हम लोग autotransformer को यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, short circuit current is large. Short circuit current क्या है, देखो मान लो कि ये जो है, मान लो यहाँ पे सेकेंडरी साइड में कुछ शॉर्ट सर्किट हो गया, उस शॉर्ट सर्किट की वजह से ये जो पोर्शन है ये कॉमन पोर्शन है, इसमें भी शॉर्ट सर्किट आएगा। तो इस इसमें शॉर्ट सर्किट आने की वजह से क्या होगा, ये जो प्राइमरी जो वाइंडिंग है उसका रेजिस्टेंस इंडक्टेंस कम हो जाएगा, उसकी वजह से प्राइमरी करंट भी ज़्यादा हो जाएगा, और उसकी वजह से प्राइमरी करंट से सेकेंडरी करंट रिलेटेड है तो उसकी वजह से सेकेंडरी करंट भी, ये क्यूमुलेटिव प्रोसेस है, क्यूमुलेटिव प्रोसेस से वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए शॉर्ट सर्किट करंट जो है बहुत ही ज़्यादा है, इसकी वजह से हम लोग जो autotransformer जो है उसको मतलब ध्यान से हम लोग को यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। तो कहाँ कहाँ हम लोग उसे यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि booster transformer. Booster transformer means transmission line में जो वोल्टेज हम लोग जिसमें डिक्रीज हो जाता है उसमें वोल्टेज कॉम्पेंसेट करने के लिए हम लोग बूस्टर transformer यूज़ कर सकते हैं, ओके। वो हम लोग उसमें हम लोग autotransformer यूज़ कर सकते हैं। Used in AC motor during the starting period to reduce the supply voltage. AC motor में हम लोग autotransformer को यूज़ करते हैं स्टार्टिंग स्टार्टिंग पीरियड में हाई वोल्टेज को रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। और क्या है, used for continuously variable voltage, जहाँ पे वोल्टेज कंटिन्यूअसली वेरिएबल वेरी कर रहा है वहाँ पे हम लोग autotransformer को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो ये जो पोर्शन है ये पूरा आ, मतलब autotransformer का पूरा डिटेल्स है। पहले हम लोग देखें कि autotransformer क्या है, उसका थ्योरी क्या है, उसमें हम लोग आ, मतलब इंडक्टिवली कंडक्टिवली पावर कैसे ट्रांसफ़र होता है। फिर हम लोगों ने देखा कि कॉपर सेविंग कैसे होता है, कहाँ टू वाइंडिंग की transformer के रिस्पेक्ट में। फिर हम लोग यहाँ पे एडवांटेज डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन देखा, ठीक है। So that's it for today's video guys. If you like this video then like the video and share it with your friends, and those who are new in this channel please subscribe the channel and hit the bell icon. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।